तो ये एक सेफ, वेरी सेफ स्ट्रेटजी थी जिसको आप पूरे महीने में आप खो सकते हो तो दो परसेंट आपके पास पाने के लिए लगभग लगभग आठ से नौ परसेंट। तो आप प्रॉफिट के साथ अपना टाइम भी साथ में खो देते हो, but in a high value iron condor. Hello everyone, so welcome back to Theta Gainers again. और आप सबको पता होगा हमने सेवन एपिसोड्स ऑफ जो हमारी सीरीज थी ट्वेंटी ट्वेंटी थर्ड की, हमने उसको कंप्लीट कर लिए थे। पर अब बारी आ चुकी है कि हम थोड़ा सा एडवांस लेवल पे जाएं। एंड इस बार जो इस वीडियो में लेके आया हूँ वो बेसिकली एक बहुत ही सिंपल स्ट्रेटजी है, ठीक है। और मैं बहुत ही मतलब बिल्कुल फ्लैट प्लेन तरीके से समझाने का ट्राई करूंगा कि अगर आप बिल्कुल नए बंदे भी हो तो जो हमने पहले पढ़ा है और जो मैं आज पढ़ाने वाला हूँ, इन दोनों को मिक्स करके कुछ बहुत ही बेहतर फॉर अ मंथली स्ट्रेटजी बना सके। मंथली का मतलब मैं बोलना चाह रहा हूँ कि अगर आप एक पार्ट टाइमर भी हो, आप बहुत कम टाइम दे सकते हो मार्केट को, तो वो भी आपके लिए बहुत ही सूटेबल रहेगी एंड एक अच्छा पैसा और एक सेफ पैसे आप कमा सकते हो। जिससे क्या होगा कि क्योंकि अगर आप एक पार्ट टाइमर हो, आपके पास टाइम नहीं है, आप बहुत कम समय के लिए मार्केट को देखते हो, तो उस टाइम पे आपका ध्यान लॉस की तरफ ना होते हुए कि मेरा लॉस बड़ा है, टेंशन में ना रहते हुए आप काम पे भी ध्यान दे सको और इस चीज़ पे भी ध्या-, ध्यान दे सको। तो इस चीज़ पे आज हम वर्कआउट करेंगे और एक बहुत ही सिंपल मंथली स्ट्रेटजी पे ध्यान देने वाले हैं। हम पुरानी चीज़ों का भी यूज करेंगे, जस्ट we understood strangle क्या होता है। उसके बाद आज हम स्ट्रैंगल को हेज के साथ आयरन कॉन्डोर बना सकते हैं, उसके बाद कैसे कैसे एडजस्टमेंट कर सकते हैं। तो हम एक मंथली सीक्वेंशियल वीडियो देखने वाले हैं जो आपको एक बेहतर, अ, अंडरस्टैंडिंग देगा टुवर्ड्स मार्केट, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छा रुको, जिन लोगों ने अभी तक फर्स्ट से लेके सेवेंथ चैप्टर तक अभी तक नहीं देखा है तो please you can go here, आप यहाँ देख सकते हो। मैंने अभी ये देखो मास्टर क्लास वन टू, यहाँ पे आपको जो इस टाइप के थंबनेल देखने को मिलते हैं जो थोड़ा सा येलोइश और उनमें लेसन वन टू थ्री लिखा हुआ है, वो सेवन तक है ऑलरेडी। तो आप अगर उन्हें पहले देख लोगे तो आपको यो, ये वीडियो थोड़ा बेहतर समझ में आएगी। एंड अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और Theta gainers को सब्सक्राइब नहीं किया यूट्यूब पे तो आप कर सकते हो, आपको आगे चल के काफ़ी बेहतर चीज़ें सीखने को मिलेंगी, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैं अगर आपसे एक नॉर्मल क्वेश्चन पूछूं तो अभी तक हमने स्ट्रैंगल पढ़ा, straddle पढ़ा, दोनों नेकेड। नेकेड का मतलब ये होता है जिसमें आपने हेजेस बाई नहीं किए। हेज क्या होता है? हेज बेसिकली होता है जो आपका, आपने अगर स्ट्रैंगल सेल किया तो उसके अगर साइड से आप हेज बाई कर दोगे तो आपका जो लॉस है वो कवर अप हो जाएगा। Hedge basically you can say, uh, just to safeguard या सपोर्ट योर नेकेड पोजीशन। जैसे कि मैं आपको समझाना चाहूँ, अगर जैसे एक नॉर्मल स्ट्रैंगल होता है, ये रहा देखो जैसे शॉर्ट स्ट्रैंगल, ये आपको शॉर्ट स्ट्रैंगल अगर देखना हो तो ऐसा कुछ दिखता है, ये रहा। शॉर्ट स्ट्रैंगल में क्या होता है, एक कॉल सेल होता है और एक पुट सेल होता है, करेक्ट है। एक कॉल सेल और एक पुट सेल मिलके आपको एक थीटा गेन प्रोवाइड करते हैं, जो कि ऑन एक्सपायरी आप यहाँ से अर्न कर सकते हो and overall net credit of 1500 यहाँ पे एक लॉट पे आपको दिख रहा है, ठीक है। इस, ये एक अच्छी स्ट्रेटजी है, बट इसमें क्या प्रॉब्लम है? इसमें प्रॉब्लम ये है कि you have unlimited loss on both side, max loss is undefined. Undefined का मतलब क्या होता है कि आपके पास पाने को पंद्रह सौ रुपये हैं, पाने को पंद्रह सौ रुपये हैं और खोने के लिए आपके पास एक पूरी, यहाँ पे देखो you can't say but two sigma तक भी अगर मैं मानूं तो पंद्रह सौ के अगेंस्ट में आपके यहाँ पे ऑलमोस्ट सात हज़ार रुपये जा रहे हैं। तो ये किसी भी तरीके से अच्छा रिस्क रिवॉर्ड नहीं है। मतलब आपको पंद्रह सौ रुपये मिले और आप सात से आठ हज़ार खोने को रेडी हो, ये रिस्क रिवॉर्ड अच्छा नहीं है। On a monthly basis you will be lost, क्योंकि आपको महीने में वो एक ही ट्रेड मिलने वाली है और उस एक ट्रेड में आपका परफॉर्म करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप खो रहे हो तो आप अपना लिमिटेड खो, अगर आप पा रहे हो तो आप अपना पाओ जितना भी आपका बनता है। पर इस फॉर्मेट से कि पंद्रह सौ खो के सात सौ, सात हज़ार, पंद्रह सौ मिल के सात हज़ार देना, ये कहीं का एक न्याय नहीं है ऑन अ मंथली बेसिस। तो यहाँ पे इस चीज़ को हेजेस से कन्वर्ट करने के बाद ये चीज़ क्या कहलाती है, अगर मैं इसी स्ट्रैंगल पे, इसी स्ट्रैंगल पे इस लॉस को कवर अप कर दूं समथिंग लाइक दिस, तो ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है एक आयरन कॉन्डोर। आयरन कॉन्डोर की डेफिनेशन आपको स्क्रीन पे दिख जाएगी और उसकी एक फोटो भी आपको दिख जाएगी स्क्रीन पे। दिखने में आयरन कॉन्डोर बिल्कुल एक हेज्ड स्ट्रैंगल होता है, मतलब जो स्ट्रैंगल था उसमें हम लॉस को अगर क्या करें, कंट्रोल करते हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूं कि अगर हम हेजेस बाई कर दें स्ट्रैंगल में तो क्या होगा, वो एक आयरन कॉन्डोर कहलाएगा। और आयरन कॉन्डोर एक तरीके से समझ लो जहां पे आपका लॉस फिक्स है, फिक्स है मतलब ये देखो इसमें आपको दो चीजें देखने को मिल रही हैं। कैसे, आपका जो स्ट्रैंगल पार्ट था वो भी है और आपका एक लिमिटेड लॉस पार्ट भी है। आप ध्यान से समझो, आपका प्रॉफिट भी है और एक लिमिटेड लॉस भी है, दोनों चीजें यहाँ पे कवर हो गई। पर क्या ये बहुत बड़ा कुछ इंपैक्ट डाल रहा है? जैसे कि मैं आपको बताऊं, आपका जो प्रॉफिट है वो अभी भी हजार रुपए है और आपका जो लॉस है वो अभी भी छह हजार चार सौ रुपए है। ये रिस्क रिवॉर्ड अभी भी बहुत बुरा है। तो आपने ये हेजेस बाई करके इसको आयरन कॉन्डोर बना के ऐसा क्या उखाड़ लिया? आप मेरी बात समझ रहे हो? आपने एग्जैक्टली सिर्फ अपने मन को तसल्ली दी है कि मेरे पैसे लॉस नहीं होंगे, बट एक्चुअली ये तो शॉर्ट स्ट्रैंगल में भी इतने ही होने वाले थे अगर मार्केट टू सिग्मा के बाहर ओपन होती। तो जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पे भी अगर मार्केट टू सिग्मा के बाहर, टू सिग्मा का मतलब ये है ऑलमोस्ट हजार point gap up gap down अगर खुल गई तो आपके तीन चार हजार ही लॉस होने वाले हैं। तो एक स्ट्रैंगल और आयरन कॉन्डोर के बीच में आपने कोई खास कुछ भी नहीं ऐसा कर लिया, जस्ट एक मन को तसल्ली दी है कि नहीं यार मेरा अनलिमिटेड लॉस नहीं होगा, दैट्स इट। उसके अलावा ऐसा नहीं है कि एक लॉट से आपके जो स्ट्रैंगल डला हुआ है उसमें आपको 2 लाख का लॉस होने वाला था, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि 15 क्वांटिटी है, अगर वो हज़ार बारह सौ पॉइंट भी डाउन खुल गया तो आपकी जो इन द मनी की प्रीमियम होगी वो आपको 1000 पॉइंट से लॉस दे रही होगी। 15 क्वांटिटी पे आपको 15,000 का लॉस हो सकता होगा। आप सिंपल सिंपल लॉजिक है इस चीज़ का। तो आप इतनी बात समझ लो कि आप 1,20,000 रुपए यूज करने के बाद, जो कि मार्जिन लगेगा एक लॉट को सेल करने में नेकेड, आप 10% या 12% आराम से खो सकते थे इन नेकेड स्ट्रैंगल। आपने यहाँ पे हेजेस बाई कर दिए हैं जिससे आपका जो वो, अ, लॉस रेशियो है वो 10% से गिर के 5% पे आ गया है। But this is very rare, this is very rare. मतलब वो जो 1000 पॉइंट का गैप डाउन है वो डेली थोड़ी हो रहा है। लास्ट टाइम आपने कब देखा था? तो डेली नहीं होता है, तो उस चीज़ के भरोसे हम जस्ट बाई कर देना और आयरन कॉन्डोर बना देना, ये कोई सहूलियत नहीं है। हमें आयरन कॉन्डोर को समझना होगा। जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे जहाँ तक मतलब मुझे दिख रहा है आपको 1000 रुपए मिलने वाले if you succeed in this, if you succeed in this, okay. अगर आप इसमें सक्सीड नहीं होते हो तो आपको जो लॉस है वो आपको 6492 का है। तो मतलब सिर्फ आयरन कॉन्डोर बना देना एक जस्ट एक सोल्यूशन नहीं है to get out of that unlimited loss scenario, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करने वाला हूँ, इसमें हम ना इस आयरन कॉन्डोर को थोड़ा बेहतर बनाने का ट्राई करते हैं। बेहतर बनाने के लिए मैंने क्या सोचा है कि हम जो इसका प्रॉफिट और लॉस का रेशियो है उसको एक लोअर डाउन करते हैं। तो इसके लिए मैंने क्या किया, इसके लिए मैंने सिंपल स्ट्रेटजी एक क्रिएट करी है। आपको ये याद रखने की नीड नहीं है, you just need to do one thing. आप क्या करो, आपको सिर्फ और सिर्फ ध्यान इतना रखना है, ये एक मंथली स्ट्रेटजी मैं बता रहा हूँ, आप इसको बाई वीकली और वीकली भी यूज कर सकते हैं। Weekly it will be tough to understand and handling, but bi weekly and monthly it is good to go और आप इसको हैंडल कर सकते हैं, ठीक है। ये मंथली स्ट्रेटजी है, तो मैं कुछ पॉइंटर्स हैं जो आपको बताना चाहूँगा। मंथली स्ट्रेटजी का मतलब ये है कि आपको इसको डिप्लॉयमेंट के लिए आप मंथ की बिगनिंग का, मंथ की बिगनिंग का कोई भी मंडे चूज कर सकते हैं। मंथ की बिगनिंग का मतलब ये होता है कि इस मंथ की एक्सपायरी अगर 30 तारीख को ख़त्म हुई है, थर्टीएथ को ख़त्म हुई है इस मंथ की, तो जो आने वाला मंथ है उसका जो पहला मंडे होगा उस दिन आप किसी भी वक्त इस चीज़ को डिप्लॉय कर सकते हो, वो है आयरन कॉन्डोर। आयरन कॉन्डोर को थोड़ा एक बेहतर तरीके से बनाने के लिए मैंने एक चीज़ नोटिस की, जो कि एज अ प्रैक्टिस मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ कि आप अगर 25, 25 डेल्टा के अगर कॉल और पुट सेल करते हो, कॉल और पुट सेल करते हो और इससे 500 पॉइंट्स अवे या 400 पॉइंट्स अवे का ऑप्शन बाई करते हो एज अ हेज, तो आपका जो आयरन कॉन्डोर है वो बहुत ही बेहतर रिस्क रिवॉर्ड से बनता है, ना कि हज़ार खो के, आई मीन हज़ार पाके 6000 खोना। चलिए इस चीज़ को नोटिस करते हैं कैसे बन सकता है ये। तो let's go and create one. तो यहाँ पे हम मंथली स्ट्रेटजी ले रहे हैं। Monthly should be I think December twenty eighth in my opinion, ठीक है।
और लेट्स गो बिल्डर पे गए, ये रहा builder strategy twenty eight, twenty eight का short iron condor, this looks मतलब फाइन टू मी। अब देखो यहाँ पे हम पहले देखते हैं क्या क्या है हमारे पास। वी हैव, uh, forty three three hundred का पी, सॉरी हाँ फोर्टी थ्री थ्री हंड्रेड का P and forty four, uh, three hundred का कॉल, और उससे 500 पॉइंट अवे का कॉल बाई है, और इधर भी लगभग 500 पॉइंट अवे का पुट बाई है। बिल्कुल मतलब मैंने सिर्फ क्लिक किया और वो जो हम चाहते थे वो बन के आ गया है। जस्ट मैं आपको शोकेस करने के लिए मैं आपको दिखाता हूँ कि ऑप्शन चेन में डेल्टा कितना है। गो गो गो, ये रहा सेलिंग ऑप्शन का जो डेल्टा है वो मुझे पॉइंट फाइव दिख रहा है, जो कि नॉट एट ऑल सेफ। तो हम इनको हटा देते हैं, जो कि, अ, रेगुलर जो इसमें फीडेड है डिफ़ॉल्ट वैल्यू आ रही है, इनको मैं हटा रहा हूँ। तो डिलीट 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 डिलीट, ठीक है। अभी हमने क्या सीखा कि हम सबसे पहले 25 डेल्टा वालों को फर्स्ट मंडे, मंथ के फर्स्ट मंडे को मंथली एक्सपायरी वाले को बेचेंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे डेल्टा दिख रहा है, ये 28 दिसंबर आ गया, डेल्टा डेल्टा ये रहा 25, हाँ ये 25 26 का डेल्टा, ये मैंने सेल मारा, ठीक है। मल्टीप्लायर को मैं 36 कर रहा हूँ टू अ फ्रीज वैल्यू, जिससे हमें थोड़ा सा एक समझ आए कि क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। ओके, एंड नीचे की तरफ अगर हम जाएं तो डेल्टा ये रहा, ये रहा, ये रहा 25 26 27, ये रहा सेल, ठीक है। और पुट की तरफ अगर हम गए, पुट की तरफ 26 24, इसको मैं हटा रहा हूँ, रिमूव, और इसके जस्ट नीचे वाला सेल कर रहा हूँ जस्ट टू बैलेंस आउट, क्योंकि यहाँ पे आप देखोगे बहुत ज़्यादा प्रीमियम वेरिएशन है, अ, दिसंबर वाले में, ठीक है। ये हमने यहाँ पे ले लिया 25, 25 डेल्टा का। अब इसमें क्या करना था, 500 पॉइंट अवे या 400 पॉइंट अवे का बाई करना है, ठीक है। तो जो सेल किया है 43,200, इससे 500 पॉइंट अवे चलते हैं, 1 2 3 4 5, ये मैंने किया बाई। नीचे की तरफ भी सिमिलरली कहाँ गया, ये रहा सेल 1 2 3 4 5, ये किया मैंने बाई। यहाँ पे अब आप देखोगे, अब मैं इसको हाइड कर देता हूँ, यहाँ पे आप देखो क्या हो रहा है, आ, ये रहा, इधर देखो max profit is 1 lakh, exact 1 lakh and max loss is 1.7 lakhs. पहले जो एक रेगुलर आयरन कॉन्डोर हमने देखा नॉर्मल वन, उसमें क्या है कि हम बहुत सेफगार्ड होना चाहते हैं। सेफगार्ड होना चाहते हैं मतलब हम बहुत दूर का आउट ऑफ द मनी बेचना चाहते हैं। कई बार देखो क्या होता है, मैं आपको जस्ट फॉर एग्जांपल बता रहा हूँ, कई बार हम सोचते हैं कि हम जितना दूर का पुट और जितना दूर का कॉल बेचेंगे हमारी पीओपी, प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट बहुत इंक्रीज हो जाएगी और हमारे जीतने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे।
ये एक गलत थिंकिंग है। गलत थिंकिंग कैसे बताऊं मैं कि आपने चलो माना, चलो माना आपने यहाँ पे पचास रुपए का सेल किया, यहाँ पे पचास रुपए का सेल किया, दोनों साइड से आप इक्वली इक्वली सिर्फ हंड्रेड पॉइंट कमाने वाले हो ऑन एक्सपायरी। बट अगर किसी दिन भी पाँच सौ पॉइंट का मूव आया तो आप ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट खो जाओगे। इसमें ढाई सौ से तीन सौ पॉइंट जब आप खोगे तो आप अपनी इस स्ट्रेटजी के लगभग तीन बार का खो चुके हो। इसका मतलब आप अपनी टाइम लाइन में ऑलरेडी महीना, डेढ़ महीना, दो महीना पीछे जा चुके हो। तो आप प्रॉफिट के साथ अपना टाइम भी साथ में खो देते हो। But in a high value iron condor, मैं बोलूँगा हाई वैल्यू जिसमें ज़्यादा प्रॉफिट होता है, ज़्यादा प्रीमियम होती है, उसमें क्या होता है ना, जब आप जीतते हो तो जीतते वक्त आपके पास एक ऐसा अमाउंट होता है जो आपको ड्रॉ डाउन पे जाने में और उससे रिकवरी करने में आपको एक ज़्यादा बेहतर समय देता है, कम समय में आप रिकवरी कर पाते हो। तो इसको मैं बता रहा हूँ, this is just my opinion, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि जो लोग बहुत दूर से बेचते हैं वो गलत कर रहे हैं, बट मैं ये चाहूँगा कि अगर आप सीख रहे हो तो आप अपना ध्यान चार्ट में और अपनी स्ट्रेटजी दोनों में लगाओ। अब यहाँ पे मुझे एक बात बताओ कि जैसे चार्ट है, आप चार्ट देखते हो दिन भर, यहाँ पे इस वक्त हमने चार्ट में कुछ भी यूज किया? नथिंग एट ऑल। हमने जस्ट 25 डेल्टा का फर्स्ट मंडे को बेच दिया है लास्ट एक्सपायरी का, एंड दैट्स इट। उसके बाद 500 पॉइंट दूर का हेजेस बाई कर लिए। हमारा आयरन कॉन्डोर यहाँ पे रेडी है and that iron condor belongs to almost one point seven is to one. मतलब अगर आप एक कमा रहे हो तो उससे वन पॉइंट सेवन खो रहे हो, और इसकी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट पीओपी 54% है for now. Break even almost four percent upside and two percent down side right now, ठीक है। ये फ्यूचर वैल्यूज के बेसिस पे सिंथेटिक, और मुझे लगता है कि दिसंबर के जो प्रीमियम्स है अप एंड डाउन में बहुत गैप है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे क्रिएट कर लिया, this is just the creation part. अभी तक किसी को कोई कंफ्यूजन है? सिंपली मैंने बताया है कि हम जो strangle है उसको नेकेड ना रखते हुए उसको हेज करना चाहते हैं। हेज करते ही वो एक आयरन कॉन्डोर बन जाता है। एक बेसिक आयरन कॉन्डोर हम जो चाहते हैं उसको फीड नहीं कर सकता, तो हम क्या कर रहे हैं, हम अपने थॉट्स को थोड़ा और सिंप्लीफाई करते हुए हम क्या करना चाहते हैं कि हम थोड़ा बेहतर बड़ी वैल्यू का आयरन कॉन्डोर क्रिएट करना चाहते हैं। उसके लिए हमने 25 डेल्टा बेचा है, ये एक मंथली स्ट्रेटजी है तो हमने मंथली एक्सपायरी ली है, 25 डेल्टा बेचा है और लगभग 500 पॉइंट दूर 16, 17 या 15 डेल्टा की चीज़ को बाई किया है इक्वल क्वांटिटी में, जिससे हमें एक बेहतर रिस्क रिवॉर्ड वाला आयरन कॉन्डोर बन चुका है। ये हम यहाँ तक पहुंच चुके हैं। This is way too much fine, clear है। इसको बनाने में किसी को कोई जद्दोजहद नहीं होनी चाहिए। अब मैं आता हूँ कि हम इसको ट्रीट कैसे कर सकते हैं, ट्रेड कैसे कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको just for the sake of knowledge कि हम इसको कैसे करेंगे, आ, मैं एक एडजस्टमेंट सिमुलेशन करना चाहूँगा। कोई भी मंथ उठाते हैं, ठीक है, दिस इज डेली चार्ट, ठीक है। डेली चार्ट में लेट्स ठीक है, अभी पीछे के ना कुछ भी, जैसे अक्टूबर, ये अक्टूबर गया, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस, ये तेईस, उन्नीस, अक्टूबर इज वे, अक्टूबर बहुत ही बुरा दिख रहा है मुझे, बहुत तेज़ी से नीचे आया, चालीस हज़ार से हमने बयालीस हज़ार टच किया, फिर ऊपर आए। ठीक है, हम अक्टूबर टेस्ट कर सकते हैं। तो मैं सिमुलेटर में जा रहा हूँ, ठीक है, सिमुलेटर में I am going for October month, Monday second को है, सेकेंड की छुट्टी है, तो बेसिकली हम थर्ड को गए, और मैं नौ सोलह को ना बनाते हुए I am going for a mid day, बारह बजे के आसपास क्रिएट कर रहा हूँ, और अक्टूबर ट्वेंटी सिक्स के लिए क्या करना चाहिए मुझे, I just need to go ahead and sell nearly about twenty four twenty five delta, ये मैंने सेल किया। Lot again I am going for thirty six, okay, और उसके बाद नीचे की तरफ कॉल साइड में आए हम, ये रहा मैंने सेल किया सिमिलर, पैंतालीस सात सौ है तो ये छियालीस दो सौ मैंने बाई किया। इस तरफ कहाँ है, इस तरफ मैंने फोर्टी सिक्स सेवन हंड्रेड है तो one two three four five ये मैंने बाई किया। इट्स ऑलमोस्ट डन, मैंने बना लिया है। अब देखो मैं कुछ चीज़ें क्लियर करना चाहता हूँ, क्लियर मतलब जिससे आपको चीज़ें, मैं चार्ट को मुझे लेना देना नहीं है उससे। देखो आयरन कॉन्डोर को मैं एक बहुत ही एडवांस तरीके से एडजस्ट करना सिखाने वाला हूँ और आपको इसको समझना होगा। This is my third attempt to iterate this, जिससे आप इसको अंडरस्टैंड कर सको। देखो आपने अभी एक स्ट्रेटजी क्रिएट करी है दैट लुक्स लाइक दिस, ठीक है। आपकी मार्केट अभी इस वक्त यहाँ पे, ये आपका लॉस है, ये आपका प्रॉफिट है। सिंपली अंडरस्टैंड, एक iron condor already hedged and adjusted strategy होती है। इसका मतलब ये है कि आयरन कॉन्डोर का जो एमटीएम स्विंग है वो काफ़ी लो होता है। काफ़ी लो का मतलब ये है कि इतना नहीं कि बिल्कुल लॉस ही नहीं होता, बट काफ़ी लो का मतलब ये है कि आपके डिप्लॉयड कैपिटल, जो आपका मार्जिन है, उसके बेहतरी के हिसाब से उसके अंदर अगर आप देखो तो उसका एमटीएम स्विंग लॉस का जो रेशियो है बहुत कम होता है। इसलिए जब तक आप आयरन कॉन्डोर के ग्रीन एरिया के अंदर हो आपको ज़्यादा कुछ फील नहीं होता। तो सिंपली मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि जब हम एक आयरन कॉन्डोर क्रिएट करते हैं और वो एक परफेक्ट उसमें आ जाता है, जो हम जैसा हम चाहते हैं, जैसा दिखना चाहते हैं, जैसा रिस्क रिवॉर्ड हम चाहते हैं, तो मैं कभी भी आयरन कॉन्डोर को ग्रीन एरिया के अंदर छेड़ना पसंद नहीं करूँगा। जब तक वो अपने ग्रीन एरिया में है, I don't want to disturb it या एडजस्ट इट, ऐसा कुछ भी नहीं करना है। सिंपली हम इस स्ट्रेटजी के साथ भी करेंगे। हमारी एडजस्टमेंट स्टार्ट कहाँ से होनी चाहिए? हमारी एडजस्टमेंट स्टार्ट होनी चाहिए जब वो अपने ग्रीन एरिया को क्रॉस करे, चाहे लेफ्ट में या राइट में। तो जब भी वो ग्रीन एरिया को यहाँ पे एंड करेगा और लेफ्ट कर रहा होगा, उसी वक्त, चाहे पाँच मिनट की क्लोजिंग कैंडल ले लो चाहे पंद्रह मिनट की, उसी वक्त यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस आयरन कॉन्डोर को आयरन फ्लाई में कन्वर्ट कर देंगे। This is advance class. तो सिंपली मैं यहाँ पे iron condor to iron fly convert करूंगा। आयरन फ्लाई क्या होती है? जो हमने straddle पढ़ा उसी का हेज्ड वर्जन। आयरन कॉन्डोर क्या होता है? स्ट्रैंगल का hedged version, iron fly straddle का हेज्ड वर्जन। मतलब straddle मतलब कॉल और पुट सेम स्ट्राइक के बेचे हुए, और वो हेज्ड वर्जन मतलब समथिंग लाइक दिस। अब ये कैसे कन्वर्ट होगी? मतलब अगर मार्केट ऊपर को क्रॉस कर रहा हो और आपकी इस स्ट्राइक पे आ चुका हो तो आपको इन दोनों को क्लोज करना है, यहाँ पे एक कॉल होगा, इसी स्ट्राइक का पुट बेचना है और हेज को बाई कर देना है, आपका आयरन फ्लाई बन जाएगा। Simple as that. Clear है? चलो मैं पहले ये करके दिखाता हूँ, हम यहाँ तक पहुँचते हैं तब आपको समझ आएगा। तो अब मैं लगभग एक एक दिन करके मार्केट को आगे बढ़ाता हूँ जिससे इस वीडियो जल्दी खत्म हो सके। तो वन वन डे करके मैं आगे बढ़ाता हूँ जब तक ब्लू मतलब हम ग्रीन एरिया के अंदर हैं। अगर ड्रास्टिकली मार्केट बाहर कहीं चली गई तो हम थर्टी थर्टी मिनट में फिर हम देखेंगे, बट जब तक हम ग्रीन के अंदर हैं हम मार्केट को टच नहीं करने वाले, ठीक है। इसमें हम चलो आगे बढ़ते हैं। ये banknifty देखो अभी हम सेंटर में हैं, वी आर यहाँ पे आप देख सकते हो we are earning near to बारह हज़ार, कोई सच अभी भी देखो हम सेंटर में हैं, नो प्रॉब्लम। अभी भी सेंटर में तेईस हज़ार हमें मिल रहे हैं, that is good for a profit, one point seven percent on margin. But ये फुल मार्जिन कभी भी यूज नहीं होता है। आपके पास जो भी पैसे पड़े हैं आप उसका आई थिंक फोर्टी परसेंट से फिफ्टी परसेंट आपको यूज करना चाहिए, जिससे आपको एक sense of money management feel हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जब तक हम ग्रीन के अंदर हैं हमें कुछ भी नहीं करना। ये देखो यहाँ पे आप ऑलमोस्ट तीन परसेंट कमा रहे हो आपके डिप्लॉयड कैपिटल का, और आपका यहाँ पे जो छप्पन परसेंट का पीओपी था, आप देखो यहाँ पे छप्पन परसेंट का आपका पीओपी था, वो आप सेवेंटी परसेंट पे पहुंच चुका है। इसका मतलब ये है कि आयरन कॉन्डोर धीरे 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 टाइम के साथ अपनी प्रोबेबिलिटी ऑफ प्रॉफिट इंक्रीज कर सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जब तक ग्रीन में हमें कुछ नहीं करना है। अक्टूबर हमें पता है लास्ट में बहुत तेज़ी से गिरा है, तो ये मार्केट कभी भी गिरने वाली, वी नो इट। अभी हमें पचपन हज़ार मिल रहे हैं जो कि four point four percent of deployed capital, ये बहुत लोगों का टारगेट अमाउंट होता है। बट अगर हम ये देखें कि अगर आपने फिफ्टी परसेंट ही यूज़ किया है तो ये पच्चीस लाख पे दो परसेंट की अर्निंग है अभी महीने का। सत्रह अक्टूबर आई है, अभी हमारे पास थोड़ा टाइम है, ठीक है। मार्केट देखो बिल्कुल नीचे गिर गया, उसके बाद थोड़ा फिर ऊपर बढ़ा, उन्नीस तारीख आ गई, बीस तारीख को देखो हम बिल्कुल पहुंच चुके हैं कहाँ पे, ऑलमोस्ट एट द एज, ठीक है। टाइम कितना हो रहा है, बारह पंद्रह, तो देखते हैं पंद्रह मिनट में क्रॉस कर रहा है क्या। जैसे ही वो स्ट्राइक क्रॉस करेगा, स्ट्राइक क्रॉस कर गया, ठीक है। तो हम इस वक्त लगभग जो हमारा नेट स्पॉट है तैंतालीस छः सौ पे पहुंच चुका है और हमने जो बेच रखा है, जो पी है वो तैंतालीस सात सौ का है, तो इसका मतलब ये हम क्रॉस कर चुके हैं। तो अब हम क्या करेंगे, अगर मार्केट इस तरफ आ गई है तो हम इस कॉल साइड को, इस कॉल साइड को क्रॉस करेंगे, मतलब क्लोज करेंगे, और यही वाला कॉल बेच के इसको ऐसा एक आयरन फ्लाई बना देंगे। तो लेट्स डू इट. ये गए, हम अपने कॉल्स को क्लोज करते हैं। ये मैंने निकाला नब्बे हज़ार और ये जो कॉल बाई था फोर्टी एट, यहाँ पे हमने ऑलमोस्ट लगभग बयालीस हज़ार रुपये के आसपास कमाए। ये मैंने दोनों क्लोज कर दिए। अब मैं क्या करूँगा, तैंतालीस सात सौ का ही कॉल और पाँच सौ पॉइंट अवे का हेज बाई, सिंपल। तो हम ऑप्शन पे चलते हैं और हम गए तैंतालीस सात सौ का कॉल सेल और एक दो तीन चार पाँच ये बाई। ये देखो आपको आराम से देखने को क्या मिला, यहाँ पे देखने को मिला कि हम आयरन फ्लाई को कन्वर्ट कर दिया, हम मतलब आयरन फ्लाई पे आ चुके हैं। अब यहाँ पे कुछ नोटिस करने वाली बातें हैं। देखो आप क्या ध्यान नहीं देते हो, बट मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ चीज़। आपका पहले मैक्स प्रॉफिट था 99,000, ठीक है, आपका मैक्स लॉस था 1.7 लैक्स, अब आपका लॉस है 77,000, अब आपका लॉस है 77,000, आपका प्रॉफिट है 1.93 लाख, मतलब ये जस्ट अपोजिट हो गया। तो जैसे ही आप अपनी जो स्ट्रेटजी है उसको आयरन फ्लाई में कन्वर्ट करते हो आयरन कॉन्डोर से, आपका जो रिस्क रिवार्ड है वो फ्लिप कर जाता है। फ्लिप मतलब जहाँ पे लॉस ज़्यादा था वहाँ पे प्रॉफिट ज़्यादा हो जाता है, और जहाँ पे प्रॉफिट कम था वहाँ पे प्रॉफिट बढ़ जाता है। और ये बिल्कुल एक फ्लिप साइड आपको देखने को मिलेगी। आपका पीओपी कम हो गया, चालीस परसेंट पे आ गया। क्यों? क्योंकि आपके पास प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज करके आप मार्केट को छोटा कर लेगा। आपका जो ग्रीन एरिया वो छोटा हो चुका है और मार्केट लंबा मूव कर चुकी है। तो इसमें क्या सेंस ऑफ मतलब ये क्यों किया हमने, इससे क्या होता है, आपका control on your loss start हो गया। कंट्रोल ऑन योर लॉस मतलब अब आपका जो लॉस है ना बिल्कुल आपने कंट्रोल कर लिया है। एक महीने में अब आप तीन परसेंट से ज़्यादा नहीं खो सकते, कुछ भी हो जाए, बट आपके पास पाने के लिए इस वक्त अगर देखा जाए ऑन कैपिटल लगभग पाँच परसेंट है और डिप्लॉयड कैपिटल लगभग दस परसेंट के आसपास कमाने के लिए। आप अपने कैपिटल का सिर्फ खोने को तीन परसेंट है आपके पास। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है, मैं इसको मतलब अगर मैं होता ट्रेडर तो जब मुझे चार परसेंट पाँच परसेंट मिल रहे थे ना उनसठ हज़ार, मैं इसको बुक कर लेता, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं थी, और एक कंजर्वेटिव ट्रेडर बुक कर लेगा। बट मैं यहाँ पे आपको लास्ट तक इसलिए दिखा रहा हूँ जिससे आपको पता चले कि हम इसको कैसे बचाएंगे और कितना बचा सकते हैं और कितना खो सकते हैं, even for a month like this, जहाँ पे बिल्कुल एक्सपायरी के नज़दीक आके मार्केट ने देखो क्या किया, बिल्कुल लो पे क्लोज कर दिया। तो यहाँ पे हम कितने पैसे खो सकते थे, कितने बचा सकते थे, दैट्स द मेन गेम. ये बुरे से बुरा है, मैं आपको दूसरा भी दिखा दूंगा कि जब अच्छे से अच्छा होता है तो आप क्या कर सकते थे। ठीक है, चलिए एक दिन और आगे चलते हैं।
वापस से हम देखो लॉस, लॉस क्या था, कुछ नहीं, बीस हज़ार प्रॉफिट में आ चुके हैं। एक दिन और आगे चलते हैं। पच्चीस तारीख को मार्केट डायरेक्ट नीचे आ गया, तो अब हम डायरेक्ट नीचे की जगह पहले देखते हैं तेईस तारीख को तीस तीस मिनट आगे करके क्या मार्केट नीचे आते हुए हमें दिखा। ग्रीन एरिया में हमें कुछ नहीं करना है, मतलब चाहे आयरन कॉन्डोर का हो चाहे आयरन फ्लाई का, ग्रीन एरिया में हम कुछ नहीं करेंगे। ये देखो लगभग तीन बजे के आसपास मार्केट नीचे गिरी है, तो मैं पाँच मिनट करके देखता हूँ। ये देखो अब हम एक मिनट आगे करते हैं और एक मिनट और बस, ये देखो यहाँ पे मार्केट नीचे चली गई थी। अब मार्केट नीचे की तरफ चली गई आयरन फ्लाई के ग्रीन एरिया से। अब हमें क्या करना है, सिंपली हम कुछ नहीं करेंगे, हमारे पास एक बड़ा प्रॉफिटेबल एरिया है इन सेंटर, हम दूसरी साइड से एक्स्ट्रा सेलिंग करेंगे। किस पैसे से, जो हमने फिफ्टी परसेंट बचा रखा है। क्यों? क्योंकि हम यहाँ पे ये जो सेवेंटी सेवन थाउजेंड है ये हम खोना नहीं चाहते, सिंपल एज that. तो हम क्या इसको पूरा कवर कर लेंगे? नहीं, we'll just try to handle it, we'll just try, क्योंकि मार्केट ने हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया मिड में, बट लास्ट के चार दिनों में पलट गई, बट हमें उसको भी मैनेज करना है। तो हम यहाँ पे क्या बेचेंगे, हम दूर से सेलिंग स्टार्ट करेंगे पंद्रह डेल्टा से, जिससे हम धीरे धीरे जो सेवेंटी सेवन थाउजेंड है हम उनको कवर कर सकें। तो let's go and option chain open करते हैं। डेल्टा ये रहा पंद्रह अठारह डेल्टा, कॉल साइड है, यहाँ मैंने सेल किया। सेल करते ही इक्वल क्वांटिटी में सेल करना है। सेल करते ही हमें सबसे पहले क्या देखना है, ऑब्वियसली सेल करते ही जो दूर का साइड है, क्योंकि आपने आयरन फ्लाई बनाया है, यहाँ पे आपको लॉस देखने को मिलेगा। तो हमें यहाँ पे सिर्फ इतना देखना है कि अगर इवन अगर मार्केट नीचे गिर भी गई है और पलट के दो परसेंट ऊपर खुल जाती है तो क्या हम कितना लूज कर सकते हैं, और अगर वो लूज आपके इनसाइड द लिमिट है दैट इज फाइन, अदरवाइज हम और दूर से बेचेंगे ये एक्स्ट्रा कॉल। तो दो परसेंट मार्केट को ऊपर लेके जाता हूँ, ठीक है, ओके, आ, ये रहा लॉस दिखा रहा है वन पॉइंट फोर लाख, क्या हम एक्सेप्ट कर सकते हैं? नो, इसका मतलब मैं इसको नहीं बेच सकता, लेट्स रिमूव इट। मुझे और दूर जाना होगा, एक और सेल करते हैं। अब मैं देखूं जरा, ओके अभी हम कहाँ पे, तैंतालीस तीन सौ पे। अगर मैं पाँच सौ पॉइंट ऊपर का गैप अप देखूँ तो तैंतालीस आठ सौ, ये देखो आठ सौ के आसपास आपका खोना है बावन हज़ार, क्या आप खो सकते हो दो परसेंट अगर मार्केट गैप अप हो गई? नहीं, मैं इसको भी नहीं खो सकता, मैं अब मैं अपने हिसाब से बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए हम और नीचे जाते हैं, आठ सौ बावन हज़ार नहीं, रिमूव, लेट्स गो। अब ये कर सकते हो वन टू थ्री, सत्ताईस हज़ार, हाँ ठीक है, ये मैं कर सकता हूँ। अभी हमारा लॉस कितना बचा, लगभग सिक्सटी नाइन, मतलब हमने सिर्फ आठ हज़ार रुपये कवर किए, दैट इज़ फाइन, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। एक दिन और आगे बढ़ाते हैं, हम पच्चीस तारीख पे आ गए हैं। पच्चीस तारीख पे जो हमने एक्स्ट्रा सेल किया, क्या हम उसमें कुछ कमा रहे हैं? वेयर इट इज़, हाँ ये चार रुपये का पहुंच गया और हम यहाँ पे लगभग पाँच हज़ार रुपये इससे कमा रहे हैं। अभी इस वक्त overall P N L fifty one thousand है इस जगह पे। मार्केट ऑलमोस्ट जहाँ से हमने स्टार्ट किया था, ये रहा वन टू थ्री, ये रहा थर्ड अक्टूबर, चवालीस हज़ार छः सौ से मार्केट इस वक्त खड़ा है बयालीस हज़ार छः सौ, मतलब हम दो हज़ार पॉइंट डाउन है। और दो हज़ार पॉइंट डाउन आने के बाद यहाँ पे हम अभी फिफ्टी वन थाउजेंड लूजिंग पे हैं और यहाँ पे चार रुपये चला गया। जो हमने बेचा है वो पाँच रुपये के नीचे चला गया, तो this is almost a useless thing, हम इसको निकाल सकते हैं and we we can sell nearly about ten rupees again. ये जस्ट एक कवरेज है, मैं आपको दूसरा भी दिखाऊंगा कैसे आप कर सकते हो। Nearly about eight ten sell done. आगे चलो देखते हैं, एक दिन मैं और आगे बढ़ा देता हूँ, लास्ट डे है वैसे भी। डन। आप यहाँ पे देखोगे आपने सिक्सटी सिक्स थाउजेंड के आसपास खोया है, that is nearly about two point four percent of your capital. Two point four percent हमारा लूजिंग था अक्टूबर में। ये रहा मार्केट साइडवेज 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 चलते हुए चलते हुए चलते हुए सीधा लूजिंग। मार्केट ने चार परसेंट का आपको प्रॉफिट दिखाया। अगर आप कंजर्वेटिव होते या फिर चार परसेंट वैसे भी गुड प्रॉफिट होता है, आप बुक कर सकते हो। अदरवाइज अगर market within few days, within five days दो हज़ार परसेंट, दो हज़ार पॉइंट नीचे गिरती है, मतलब average, average almost one point five percent per day down side में गई, तो आपने लगभग टू पॉइंट फाइव परसेंट का लूजिंग किया है। अब हम इसमें देखते हैं कि अब हम और बेहतर कैसे कर सकते थे। बेहतर मतलब हम एक अगर अच्छा एग्जाम्पल लेते तो क्या होता। लेट मी, ये रहा अगस्त, अगस्त के मिड में आया, फिर उसके बाद ऊपर गया, फिर साइडवेज अट्ठाईस, ठीक है। Let's go and have something in August, let's go. मैं आपको बेहतर, अच्छे और बुरे दोनों दिखा रहा हूँ। अगस्त में स्टार्टिंग ये है और एंड थर्टी फर्स्ट का है, ठीक है। थर्टी फर्स्ट को मार्केट कहाँ थी, इट वाज हियर, और स्टार्टिंग कहाँ थी, काफ़ी ऊपर एंड देन रिटर्न, ठीक है। चलो देखते हैं इसमें क्या होता है। तो हम सबसे पहले चूज करेंगे सेल थर्टी सिक्स का इंटू, ये मैं जल्दी जल्दी आपको दिखाऊंगा जिससे आप बेहतर समझ सको, ठीक है। फिर वापस ये रहा ट्वेंटी सिक्स सेल, पाँच सौ पॉइंट, मतलब एक दो तीन चार पाँच बाई, ऊपर की तरफ सेल कहाँ है, सेल कहाँ है, ये एक दो तीन चार पाँच बाई, ठीक है। ये यहाँ पे बन चुका है आपका आयरन कॉन्डोर। हमें क्या करना है, जस्ट वील सी कि हम ग्रीन के बाहर कब जाते हैं। ग्रीन के बाहर हम जब जाएंगे, ये लो हम अभी आ गए, हाइट, ठीक है। यहाँ आप देखोगे कि हम क्रॉस कर चुके हैं, तो थोड़ा सा ना हम क्या करने वाले हैं, पंद्रह पंद्रह मिनट पीछे जाने वाले हैं। यस, पाँच मिनट आगे गए और पाँच मिनट आगे। ये लो, सुबह सुबह हम गैप डाउन ओपन हुए एक्चुअली, सुबह सुबह, ठीक है। तो we just need to do one thing, कहाँ गए हम, कॉल साइड क्लोज करना है, जैसे पिछली बार किए थे। देखो छाछठ मिल रहे हैं कॉल साइड में और बीस जा रहे हैं, इसका मतलब चालीस हज़ार आपने कॉल साइड से अर्न किए हैं। और हमें सिंपली straddle क्रिएट करना है, मतलब आयरन फ्लाई बनानी है। तो जो हमारा पुट है पैंतालीस हज़ार का, हमें पैंतालीस हज़ार का कॉल बेचना पड़ेगा और पाँच सौ पॉइंट दूर क्या करना पड़ेगा, आ, कुछ गड़बड़ है, वेट मैं इसको रिक्रिएट करूं जरा, कुछ गड़बड़ है इसमें। सिमुलेटर अगस्त में गए, देखो मैं बहुत रॉ सिखा रहा हूँ, ठीक है, टाइम लगता है इन सारी चीज़ों को सीखने में, थोड़ा पेशेंस रखो मेरे साथ जिससे आपको थोड़ा चीज़ें समझ में आए। ये पैंतालीस हज़ार का जो पुट है वो हमने सेल किया है, ठीक है, और चवालीस हज़ार पाँच सौ का बाई करते हैं, ठीक है। वो क्योंकि देखो यहाँ पे वो क्या होगा ना, लिक्विड नहीं होगा तो यहाँ पे गैप ज़्यादा था, इसलिए हमें यहाँ पे दिखा नहीं वो। इसके बाद हम फिर इधर आए और ये सेल किया और सैंतालीस सौ तो सैंतालीस छः सौ का बाई, ठीक है, सिंपल एज दैट, डन। अब हम इसको छुपा सकते हैं और हमें यहाँ पे रीड कर लो आप थोड़ा simply, max profit one lakhs, max loss one point seven, this is usually something like this, आपको ऐसे ही कुछ देखने को नंबर मिलेगा। और 56% का पीओपी है, 14 लाख का मार्जिन लगेगा, break evens two percent and three percent respectively, ठीक है। लेट्स गो अहेड, एक एक दिन आगे करके डन। और चलो थोड़ा सा पीछे करता हूँ जिससे समझ आए, ठीक है, कुछ नहीं होगा। ये नेक्स्ट डे गैप डाउन पे पता चला हमें, ठीक है, गैप डाउन हो गया। अब हम कॉल साइड में क्या कर रहे हैं, ये हमने एक कॉल निकाला, ये हमने दूसरा कॉल निकाला, एंड हम पैंतालीस हज़ार की पुट की जगह पैंतालीस हज़ार का कॉल बेचने वाले हैं और पाँच सौ पॉइंट दूर का बाई करने वाले हैं। तो लेट्स गो डिलीट दिस, पैंतालीस हज़ार का कॉल ये रहा, लेट्स सेल इट, और पैंतालीस पाँच सौ का बाई, आयरन फ्लाई करेक्ट। तो आयरन फ्लाई बन चुकी है हमारे पास अगेन। अब हम इसमें क्या करने वाले हैं, हम ग्रीन एरिया के आउटसाइड रिएक्ट करेंगे, दैट्स इट, और सेफली सेल करेंगे अगर कुछ एक्स्ट्रा सेल करना है। डेली जा रहे हैं आगे, क्या हम ग्रीन के बाहर हैं? लेट्स सी, नौ सोलह और रखें, एक और आगे करते हैं, नहीं अभी जस्ट, चलो हो गया। अब इस जगह पे हमें सिर्फ क्या करना है, हमें ये बचाना है। तो जो हमारा ओवरऑल हाईएस्ट लॉस है इस वक्त छप्पन हज़ार रुपये का, that is very minimal, very minimal मतलब बिल्कुल डरने की नीड नहीं होनी चाहिए आपको। आपका जो मैक्स प्रॉफिट है टू पॉइंट वन फोर लाख, ठीक है, और आपका इक्कीस परसेंट का पीओपी है, नेट क्रेडिट टू पॉइंट वन फोर लैक्स और सोलह लाख का मार्जिन है, वन पॉइंट वन इस टू फोर का प्रॉफिट रेशियो है, दैट इज़ वेरी गुड। तो नो रिस्क एट ऑल। पूरे महीने में आप खो सकते हो तो दो परसेंट, आपके पास पाने के लिए लगभग लगभग आठ से नौ परसेंट ऑन एवरेज। अगर कैपिटल की बात करें, मार्जिन पे देखें तो पंद्रह परसेंट, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ऐसा इतना नीड नहीं है, बट फिर भी देखते हैं अगर ऑप्शंस में कुछ सेफ सेल करने को मिलता है मुझे तो। Safely safely there is something to sell. पंद्रह पे सेल करके देखते हैं एक बार। सेल किया तो लगभग पाँच सौ से छः सौ पॉइंट दूर क्या है, तो अगर मैं पाँच सौ पॉइंट दूर जाता हूँ, कहाँ पे हम चवालीस पाँच सौ पे, तो मैं पैंतालीस हज़ार पे जाता हूँ तो हम साठ हज़ार लूज़ कर रहे हैं। क्या हम एक्सेप्ट कर सकते हैं? कर सकते हैं, but let me see some safer. Fifty rupees, छियालीस हज़ार खो रहे हैं, फिफ्टी की भी नीड नहीं है। Let's sell forty rupees things, done. Okay चलो फिर से आगे करते हैं एक एक दिन करके, कुछ ड्रास्टिक होगा देन ओनली। देखो मार्केट डायरेक्टली ऊपर आ गई। अब ये था पॉइंट जहाँ पे मैं आपको समझाना चाहता था कि कैसे आप इस पे रिएक्ट करो। देखो आपको नीड थी, आपने एक लोअर प्राइस की चीज़ को बेचा। आप समझो मेरी बात को, आपने एक लोअर प्राइस की चीज़ को बेचा क्योंकि आप अपने आयरन फ्लाई के जो डाउन साइड है, अगर मार्केट और गिरी वहाँ का लॉस कम करना चाहते हो, जस्ट लाइक लास्ट टाइम, ठीक है। पर कब तक? जब तक वो आपके आयरन फ्लाई के सेंटर में वापस मार्केट ना जाए। अगर आपने कोई आग लगी थी उसमें पानी डाला, अगर वो आग बुझ गई है तो अब उसके बाद और टैंकर मंगाने की क्या नीड है, आपको वो टैंकर को वापस भेज देना है। सिंपली यहाँ पे क्या हुआ, जो आपने एक्स्ट्रा उनतालीस रुपये वाला बेचा था वो मार्केट वापस से ग्रीन एरिया के मिड में आ गई। क्या अब आपको इसकी नीड है? नहीं है। तो ये जो दस हज़ार रुपये हुए, ये क्या हुआ? This was an adjustment cost. आपने एडजस्टमेंट की कॉस्ट भरी है और ये दस हज़ार रुपये का लॉस आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। टनटना खत्म। हम फिर से मिड में आ चुके हैं। चल let's go again market centre में। डोंट नीड टू गेट, कुछ नहीं हो रहा है। चलो मार्केट डाउन साइड में आई है, वी आर सीइंग ट्वेंटी के लॉस। क्या हमें वापस से ऐसा कुछ सेल करने की नीड है? Let's go, yes of course. चलो वापस चलते हैं। छियालीस दो सौ पचास पैंतालीस, हाँ पचास रुपए की चीज़ हम बेच सकते हैं। लेट्स गो, ठीक है। ये लो देखो अगस्त है, ये देखो चार्ट आप देख सकते हो, बहुत ही अजीबो गरीब तरीके का चार्ट है। ये दिख रहा है आपको, ये मार्केट सीधे गिरी, फ्लैट आई, फिर सीधे गिरी, फिर ऊपर जाएगी, फिर नीचे जाएगी। बहुत ही अजीबो गरीब चार्ट है इस उसका, ठीक है। तो अब चलो आगे चलते हैं। सेंटर पे वापस आएगा तो हम रखेंगे, अदरवाइज नो। पचास का तीस हो गया, ग्यारह हज़ार हमें मिल रहे हैं। देखो पिछली बार दस खोए थे, इस बार ग्यारह हज़ार मिल रहे हैं। तो this is good and bad both. Okay, market पलट आती है तो आपको फील होता है, बट देखो बाईस हज़ार का लॉस है, आपको ओवरऑल लॉस ही कितना है इसमें, टोटल लॉस अड़तीस हज़ार रुपये का है। That means this is nothing on your capital, this is just one point five percent के आसपास। हम इसको झेल सकते हैं। लेट्स गो।
आपका लॉस ग्यारह हज़ार है, नथिंग, आपको लगभग पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है आपके सेल पे, दैट्स गुड। वेट, पाँच हज़ार का लॉस आपको चौदह हज़ार मिल रहे हैं, फ्लैट है, कुछ नहीं। इक्कीस तारीख अभी भी वैसे का वैसा ही है, अभी भी वही हो आप, अभी भी वही हो। Boom, market reversed and green area में आ गई। जो आपने एक्स्ट्रा बेचा था क्या आपको उसमें लॉस हो रहा है इस बार? नहीं हो रहा है, आपको इस बार उसमें लॉस नहीं है। क्यों? क्योंकि मार्केट ने टाइम बिताया और फिर वापस ऊपर आई है, इससे थीटा डीके हो चुका है। आपको थीटा डीके का कॉन्सेप्ट पता होगा, वो टाइम से वेरी करता है, ना कि किसी मूवमेंट से। अगर टाइम कटता चला जा रहा है और वो अभी भी आउट ऑफ द मनी है तो ऑब्वियसली वो जीरो हो जाएगा और अपना टाइम वैल्यू खोएगा, सिंपल। ठीक है, तो हम यहाँ पे अभी भी पा रहे हैं कि हम सेंटर में पहुँच गए? नहीं, अगर हम सेंटर में पहुँच गए तो हम इसको एग्जिट कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट डे वापस से हम आ गए, नथिंग एल्स। हम यहाँ पे देखो दस रुपये के नीचे आ चुके हैं ऑलरेडी और हमें चौबीस हज़ार रुपये मिल रहे हैं। मैं इसको एग्जिट कर रहा हूँ as per the rule I will sell something again. हर बार पचास रुपये नहीं बेचना, याद रखना, वरना ऐसा फंसोगे। ठीक है, इस बार मुझे बारह भी चलेगा, दैट्स इट। मेरा जो हाईएस्ट लॉस है पैंतीस हज़ार के आसपास है। चलो अट्ठाईस तारीख आ गई है, वी आर सिमिलर. उनतीस तारीख को हम देख रहे हैं हमें छत्तीस हज़ार का प्रॉफिट हो रहा है, this is one point five percent of our capital. हम तीस तारीख को जाते हैं, मार्केट और ऊपर गई, सेंटर में नहीं आई है तो मतलब हमें इसे निकालने की नीड नहीं है and we are not getting affected. हमें लगभग चौहत्तर हज़ार रुपये मिल रहे हैं ऑन प्रॉफिट, हमने देख लिए हैं दो बार के झटके, उसके बाद भी प्रॉफिट मिल रहा है हमें। और हम लास्ट डे पे चले जाते हैं इकतीस तारीख को। इकतीस तारीख को हम अभी यहाँ पे देख रहे हैं कि हमें पंद्रह हज़ार लूज हो रहा है। इकतीस को देखो क्या हुआ है मार्केट में, इकतीस को मार्केट वापस से गिरी थी और थोड़ा सा नीचे की तरफ क्लोज हुई है। ये देखो, आप एक दिन पहले जाओ, ये देखो एक दिन पहले मार्केट ने आपको दिया ऑलमोस्ट टू ऑलमोस्ट क्या समझोगे आप दो परसेंट, ठीक है, ऑलमोस्ट आप दो परसेंट कमा रहे हो ऑन कैपिटल। और यहाँ पे आपका लास्ट डे पे मार्केट नीचे गिरा और ये आपका देखो प्रॉफिट ले गया। सिंपल, कुछ भी नहीं है। अब देखो मैं एंड ऑफ द डे ले जाऊंगा आपको तीन उनतीस, आपने छत्तीस हज़ार रुपये खो दिए। सिंपल। अगस्त में और क्या बोलते हैं नवंबर अक्टूबर के अंदर दोनों में दो चीज़ें कॉमन थी। क्या आपको मार्केट ने मौका दिया दोनों बार एक बहुत ही अच्छे प्रॉफिट में निकलने का, और उसके बाद आपने एंड ऑफ डूइंग जो लास्ट तक जाने के बाद एंड ऑफ, अ, क्या स्ट्रक्चर निकला आपका, बिल्कुल लास्ट डे पे आपने पैसे खोए। मैं आपको इसका एक पॉइंटर बताता हूँ, इसमें एक बहुत बड़ा फैक्टर आता है, ये आपने ध्यान नहीं दिया होगा, मैं आपको इसको समझाने के लिए देखो, अगर आपने लेसन टू थ्री देखा हो तो देखो क्या होता है, this is a weekly game, ठीक है। ये रहा थीटा डीके का चार्ट, थीटा डीके ऐसे होता है, ठीक है। अगर हम डेल्टा और गामा का चार्ट देखें, इसका अपोजिट होता है। देखो क्या होता है, थीटा डीके ना बिगिनिंग के 2 से 3 दिन में ना थोड़ा सा स्लो होता है, लास्ट के 4 और 5 डेज में बहुत तेज होता है, और यहाँ पे आके बिल्कुल एंड के टाइम पे बिल्कुल थीटा डीके जीरो हो जाता है, क्योंकि यहाँ पे थीटा बचा ही नहीं है। ये एक नॉर्मल इंट्रिंसिक वैल्यू है, समझ रहे हो आप। तो क्या होता है, यहाँ पे टाइम है ही नहीं, टाइम वैल्यू अगर नहीं है तो ये वैल्यू तो ओरिजिनल वैल्यू है, वो जितना मार्केट रिएक्ट करेगा, जितना मार्केट मूव करेगा, उतना ही ये मूव करेगी। तो इसका मतलब यहाँ पे डेल्टा का जो रिएक्शन है इसमें बहुत सारा बढ़ जाता है। और आयरन कॉन्डोर या फिर स्ट्रैंगल, straddle, कोई भी वीगा नेगेटिव स्ट्रेटजी किसके अगेंस्ट होती है? अगर आपके पास थीटा नहीं है, इन सब में थीटा नहीं है, तो आप क्यों काम कर रहे हो? तो इसका मतलब ये है, कभी भी, मैं एक जस्ट एक ट्रिक बता रहा हूँ, कभी भी आपको अगर किसी मंथली एक्सपायरी के एंडिंग डेज में, एंडिंग डेज जो लास्ट के कुछ दिनों में, इन 3 दिनों में कहीं पे भी अच्छा प्रॉफिट दिख रहा है, तो आपको ये चीज़ एग्जिट कर लेनी चाहिए। इसका रीजन क्या है? क्योंकि आपके पास थीटा नहीं है। अगर अब यहाँ पे मूव आया तो आप फाइट नहीं कर पाओगे, दैट्स इट. इसके अलावा आप कुछ भी इसमें लॉजिक नहीं लगा सकते, क्योंकि आपने आयरन कॉन्डोर बनाया, आपने थीटा अर्न करने के लिए बनाया है, और थीटा अर्न करने के लिए आपको क्या करना चाहिए? थीटा अर्न हुआ, लास्ट में आपके पास थीटा नहीं है, आप क्यों फाइट कर रहे हो? दिस इज सेंसलेस बात, ठीक है। तो आप हमेशा ट्राई करो कि अगर आपको 27, 28, 29 तारीख या वेडनेसडे को, ट्यूसडे को लास्ट एक्सपायरी पे अगर आपको प्रॉफिट मिल रहा है 2, 3, 4%, उसको बुक करने में ही भलाई है, ठीक है। चलिए, वेरी गुड। और ये वीडियो लंबा हो रहा है बट मैं आपको और दिखा देता हूँ। और ये लीजिए, हम मार्च को भी यहाँ पे वो कर लेते हैं, स्टार्टिंग ऑफ द डे 12 बजे, ठीक है, ये क्लियर किया हमने। और मार्च आ गया, हम 29 मार्च को चलते हैं। मैं आयरन कॉन्डोर बनाता हूँ, फट से बन गया, ठीक है। हाइड देखते हैं क्या बना है। चौवालीस सौ का सेल है, उनतालीस छः सौ, पाँच सौ पॉइंट अवे, पाँच सौ पॉइंट अवे, बिल्कुल परफेक्ट बना है, कोई दिक्कत नहीं। मैं इसको भी दिखा देता हूँ फटाफट। ग्रीन के अंदर जब तक है हम, ये देखो, रुको रुको रुको, 30 मिनट आगे, 30 मिनट आगे। हमने क्या बनाया मार्च का ना, मार्च का चार्ट मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि मार्च का चार्ट भी बहुत ही ऊट पटांग का चार्ट था। ये देखो, ये देखो, मार्च में मार्केट एक बार ऊपर को गई, एक बार नीचे को गई, ठीक है, फिर उसके बाद ऊपर को आई, फिर नीचे को आई, फिर सेंटर में क्लोज हो गई। तो मार्च का मार्केट बहुत ही आ, कैसे समझाऊँ आपको, काफ़ी ज़्यादा ख़राब था, ठीक है।
ग्रीन एरिया के बाहर बाहर, wait for it, centre, 900 का प्रॉफिट है अभी, कुछ नहीं, बिल्कुल एज पे आ गई है और निकल गई है बाहर, ग्रीन के बाहर निकल गई, मतलब हमारा एक ही काम बचता है। सो इसको क्लोज करो, कॉल्स को दोनों को 1 2 दोनों क्लोज, और नए कॉल्स बेचेंगे कहाँ पे, चालीस सौ पे, चालीस सौ का कॉल सेल और चालीस छः सौ का बाई। इसको 36 का इंटू हाइड किया वापस। बिल्कुल मैं देखो आपको बिल्कुल उसमें वो नहीं कर रहा हूँ, देखो यहाँ पे 45 जा रहे हैं, यहाँ पे 4 लाख का प्रॉफिट है, इस बार पीओपी 23 है, आपका 26 का मार्जिन है और 1.9 का रेशियो, 1 खोने पे 9 मिलने वाले हैं आपको। ब्रेक इवन वही सिमिलर, नेट क्रेडिट 4 लैक्स। चलिए आगे बढ़ते हैं day by day. Market cross कर गई है, व्हाट शुड वी डू, हमें कॉल बेचना चाहिए दूर से, 15 डेल्टा का, लेट्स सी 99 का, ये मैंने सेल किया। मुझे ये देखना है अगर 500 पॉइंट ऊपर खुला तो क्या होगा। मार्केट उनतालीस चार सौ पे चालीस हज़ार पे गया तो 87,000 का लॉस है। No I can not afford this. 50 रुपये का बेचते हैं, चलिए 45 में झेल सकता हूँ। ओके, मैं जल्दी जल्दी इसलिए लास्ट में कर रहा हूँ क्योंकि मैं चाहता हूँ आपको तीनों एग्जाम्पल दिखा दूँ, बहुत बुरा, मीडिएटर एंड वेरी गुड। इससे क्या होगा, आपको समझ आएगा आप कितना क्या कर सकते हो। आपको 36,000 का प्रॉफिट हो रहा है, मार्केट अभी भी वहीं पे है, उनचास का 25 अभी भी वहीं है। You are getting 80,000 around, काफ़ी अच्छा प्रॉफिट है ये। मार्केट अगर मिड में आई तो हम हट जाएंगे किससे, इस सेलिंग से, जो एक्स्ट्रा सेलिंग है बिल्कुल मिड में आ गई है। I am exiting this. आपको 89,000 मिल रहे हैं। मार्केट फिर से बाहर की तरफ आई, हम एक्स्ट्रा सेल कर सकते हैं। लॉस कितना है हमारा, हाईएस्ट लॉस 12,000 है, लीव इट। अगर कुछ ऐसा 10-12 हज़ार का लॉस बचता है तो एक्स्ट्रा सेल करने की कोई नीड नहीं है। You are just, uh, burning your hands और एक्स्ट्रा मार्जिन, ठीक है। 84,000 आपको मिल रहे हैं, 75, 29 मार्च आपको 1.81 लैक्स मिल रहे हैं एंड ऑफ द डे। ये लो, लगभग एंड ऑफ द डे में 2.7 लैक्स डन। तो मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आपका जो इक्विटी कर्व है, it should look something like this, big profit, small loss, big profit, small loss, small profit, small loss, small profit, Small loss big profit, something like this. आपका इक्विटी कर्व कुछ ऐसा दिखना चाहिए, मतलब आप अपने 2% खो, उसके बाद भी चाहे 2% खो, उसके बाद 5 6 8% कमाओ, फिर उसके बाद ऊपर रहो, फिर फ्लैट रहो, फिर ऊपर कमाओ। I am just talking about this. अगर आपका इक्विटी कर्व कुछ ऐसी चीज़ों को प्रेफर करता है, आप ऐसी चीज़ों की प्रैक्टिस करते हो, तो most of the time you will see कि आपका जो मेंटल स्टेटस है वो बहुत स्टेबल है और आप उसको बेहतरी से ट्रेड कर सकते हो फॉर अ लॉन्गर टर्म। तो ये एक सेफ, वेरी सेफ स्ट्रेटजी थी जिसको आप लोअर लॉट साइज में 1 2 3 4 5 जिस भी रेशियो में ट्रेड करना चाहते हो आप इसको ट्रेड कर सकते हो। और इसका जो रिजल्ट है आप अदर मंथ्स में भी ट्राई कर सकते हो, 2023 में किसी भी महीने में, और उसके बाद आपको पता चलेगा कि आपने कैसे तरीके की प्रैक्टिस करी। आप इसको फॉरवर्ड टेस्ट भी कर सकते हो। फॉरवर्ड टेस्ट मतलब आज से स्टार्ट करो, अगले महीने से स्टार्ट करो, दिसंबर से स्टार्ट करो, एक लॉट से प्रैक्टिस करो, यू विल अंडरस्टैंड कि मैं क्या बोलना चाहता था। अगर इसमें कोई भी क्वेश्चन है आपको तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो। This was lesson 8, advance strategy का पहला पार्ट है ये। चलिए मिलते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, बहुत ही डिटेल में बताने का मैंने ट्राई किया है कि आप इसको कैसे हैंडल कर सकते हो। मैं रिपीट कर देता हूँ, 25 डेल्टा का बेचना है फर्स्ट मंडे को किसी भी महीने के आखिरी एक्सपायरी का, 500 पॉइंट दूर का बाई करना है। अगर ग्रीन एरिया में मार्केट है आयरन कॉन्डोर के, कुछ नहीं करना। अगर ग्रीन एरिया को क्रॉस करती है तो आपको आयरन फ्लाई बना देना है। आयरन फ्लाई बनने के बाद अगर उसके भी ग्रीन एरिया को क्रॉस करती है तो उसके अपोजिट साइड में आपको 15 डेल्टा या कुछ ऐसा बेचना है जो बिल्कुल बेचते टाइम सेफ हो। 500 से 800 पॉइंट अगर मार्केट अपोजिट में आए आपकी तरफ तो आपको कोई बड़ा लॉस नहीं होना चाहिए। This should be accepted loss, वही बेचना है आपको एक्स्ट्रा अगर बेचना चाहते हो। अगर आपका लॉस बहुत ही मिनिमल है, आप समझते हो कि आयरन फ्लाई का जो लॉस है मैं वो झेल सकता हूँ, तो आपको एक्स्ट्रा सेलिंग की कोई नीड नहीं है। Just continue till the last and that's it, खत्म। एक्सपायरी के नियर जाते टाइम अगर आपको लगता है कि थीटा डीके बहुत ज़्यादा हो गया, आप अच्छा अर्न कर रहे हो, तो लास्ट के 2 दिन में आप इसको लीव इट कर सकते हो and you are good to go. ठीक है, this was a very long video for me. आप इसको ध्यान से देखना, अच्छा लगे तो लाइक करना। Tata, bye bye and thank you.